कि यह में रेसिपीज के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए प्रेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार पापा ममी किचन में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाना जा रहे हैं ऑथेंटिक कोरियन रेसिपी इसे कहते हैं खंजे जान सादारन भासार हम लोग इसे पटाटो पैनकेक भी कह सकते हैं पटाटो पैनकेक वैसे आपने बहुत तरह के खायोंगे पर आज जो हम बनाना जा रहे हैं ऑथेंटिक कोरियन रेसिपी है और इसके साथ खाया जाने वाला जो सौस है वह भी हम आपको बनाना बताएंगे आई ये सबसे पहले हम सौस बनाना सुरू करते हैं जैसे हमारे पेनकेक बनेगा उसके बाद मम गरम गरम एक स्का सब कह सकते है इसके हमारे उसको चोटा-छोटा पीस में डाल दीगे और जिसमें हम सॉया सॉस बनाएंगे उस बॉल में यह प्यास को डाल देते हैं इसमें हम आल पेनो डाल देते हैं लग बग अमने 10 पीस लिए है यह काफी तीक होती है और खाने में इसके साथ बहुत अच्छी लगती है दो च करोश्भार बन कर तयार हो गया तपने के तियार हो गया है अब फैनके का लिए पीका कर एंगे इसका निए में ली आप Nicole को इस तरह हमने सारे य। के लिए हैं अन्दर एक प्याज भी किस देंगे इसमें एक कांदा हमने किस दिया है, कांदा और आलू दूनों का भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से, इसमें लगब आदा चमच हम नमक डालेंगे, और तीन चमच हमने कॉन फ्लॉर लिया है, इसको भी इसमें कर लेंगे, और सब को अच्छे सहीला देंगे, कॉन फ्लॉर इसमे यह मारा घरम हो गया तो इसके उपर हम रेटर डाल देंगे आप जो भी साइच का बनाना चाहें विश साइच का बना सकते हैं इसको फ्लेम में हम पकाएंगे इसके उपर भी हम तेल डाल देंगे इसको हम पलट देंगे देखिए एक बार गॉल पर देंगे देखिए दोना तरब से बहुत अच्छा कुस्पी पंद रहा है देखिए बनके तयार हो गया है इसको बनने में लग बग आठ मिनट लग गया है और हमने स्लो फ्लेम में बनाया था इसलिए इसको थाइम लगाया और स्लो फ्लेम में अच्छा बनता है यह तो यह अच्छा रह जाता है इसको अब हम लेट में निकाल लेगे इस तरह हम सारे बना के तयार कर लेंगे यह उमार सबी पैन के बन के तयार हो गए है और गेस बन के दिया है लीजिये हमारे पटटो पैन के बन के तयार है मैं जब कुछ ताइम के लिए यूस में रही थी उसमें मेरी कोरियन फ्रेंड बनी थी और उसना हमें खाने पर बुलाया था उसके गरमे रसेपी मुझे बहुत अच्छी लगी थी उसी से मैंने यसी की और आज आपके साथ भी मैंने शेर की है और यह खानना में बहुत अच्छी लगती है आप इसे अपने घर में जरूर बनाएं और इसी तरह के अने रसीपी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पापा मामी कीचन को जरूर सब्सक्राइब करें अगले वीडियो में बनाना जा रहे हैं वेट फ्राइड राइज सफेकेले गट बाइ और यूटिक अपने बनाना करें deliberने है दाता हुई है